Hello friends, welcome to UnleashD. मेरा नाम Amit Kumar. आज का टॉपिक है कि टिक्स को कैसे ख़त्म करें। आज आपको ऐसा फॉर्मूला और ऐसी मेडिसिन बताऊंगा, आप एक डॉग के 10 से 15 रुपए का मैक्सिमम खर्च आएगा आपके डॉग्स में और टिक खत्म हो जाएंगे पूरी तरह से। और आप जिस तरह से मैं ये वीडियो में बताऊंगा, अगर आप इस तरह से उस मेडिसिन को यूज़ करोगे तो आपके कैनल में टिक का नाम ही खत्म हो जाएगा। आपके घर में जिसने डॉग्स रखे हुए हैं उनके घर में भी टिक्स खत्म हो जाएंगे। टिक से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। घरों में भी हमने देखा है कि टिक सोफों के साइड में घुस जाते हैं, दीवार के साइड में। जिन लोगों ने घरों में डॉग्स रखे हुए हैं, अगर वो ध्यान से देखें तो टिक्स उनके घर में भी भरे हुए होते हैं। तो टिक से कैसे बचें, कम से कम पैसे में कैसे टिक को ख़त्म करें, स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि टिक्स को मैनेज कैसे। आपको, आप अगर अपने डॉग्स को देखेंगे तो उसके बॉडी में छोटे-छोटे रेड कलर के या कई बार बड़े साइज के भी टिक्स आपको देखने को मिलेंगे, या कई बार कानों के पास या पैरों के पास आपको टिक देखने को मिलते हैं, छोटे-छोटे टिक। वो आज आप एक या दो टिक्स देखोगे, कुछ दिन के बाद वो भरे हुए मिलते हैं पूरी तरह से, क्योंकि इनका ब्रीडिंग साइकिल बहुत फास्ट होता है टिक्स का। ये बहुत तेजी से बढ़ते हैं। एक बार अगर इनको पूरी तरह से मिल जाए और अगर हम इनको कंट्रोल ना करें तो पूरे कैनल में, पूरे घर में या पूरे डॉग्स के ऊपर टिक्स भर जाते हैं। तो मैं जो अपने कैनल में यूज करता हूं, मार्केट में बहुत सारी मेडिसिन आ रही हैं जो खिलाने के लिए भी हैं, जो खाने के लिए देते हैं। आजकल काफ़ी कॉस्टली कॉस्टली मेडिसिन आ रही हैं। अगर आपके घर में डॉग्स हैं और आप इतनी कॉस्टली मेडिसिन खिलाओगे या आपके कैनल में ज़्यादा डॉग्स हैं तो वो बनता नहीं है उतना और वो इतनी इफेक्टिव भी नहीं है। तो आज मैं बात करता हूँ एक वीरवैक की एक अमित्राज करके एक मेडिसिन आती है जो मैं यूज़ करता हूँ अपने कैनल में। वो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है टिक्स पे, सबसे ज़्यादा अच्छा काम उसी मेडिसिन ने मैंने आज तक जितनी यूज़ की है सबसे बेस्ट मुझे वही लगी है। इसको बट इसको यूज़ करने का तरीका होना चाहिए, यूज़ करना आपको आना चाहिए, कैसे यूज़ करना है और कब कब यूज़ करना है। तो स्टार्ट करते हैं। तब आपको लगता है कि आपके डॉग्स में टिक्स हैं, आपने उसको दो, दो से ढाई एम एल अमित्राज जो मेडिसिन आती है उसमें लिक्विड फॉर्म में होगी, अगर आप देखोगे एक लीटर पानी में आपने यूज करनी है, मिक्स कर लेनी है उसको अच्छे से, वो वाइट कलर का एक सॉल्यूशन बन जाएगा पूरा लिक्विड में। आपने कोई बॉटल ले लेनी है जिसमें थोड़ा जैसे देखोगे थोड़ा फुहारा टाइप का निकलता है या पानी निकलता है, या फिर वो नहीं है तो कपड़े से अपने डॉग्स की बॉडी पे पूरी तरह से अच्छे से लगा दें, कानों पे, कानों के आसपास या उसकी पीठ के ऊपर। आप देखोगे डॉग्स की जो पीठ होती है वहां पे बहुत ज़्यादा टिक्स होते हैं, और पैरों में जो आ, फिंगर होती है डॉग की उसके बीच में टिक्स लग जाते हैं, पैरों पे बहुत ज़्यादा टिक होते हैं, तो वहां पे भी पूरी तरह से अच्छी तरह से डॉग पे लगा दें। और इस दवाई का किसी तरह का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अगर डॉग इसको थोड़ा बहुत चाट भी लेता है, कई बार कंफ्यूजन रहता है कि जी हम स्किन पे लगाएंगे, बाहर लगाएंगे और ये आ, मेडिसिन अगर हमारे डॉग ने चाट ली तो क्या होगा। अगर वो थोड़ा बहुत चाट भी लेता है तो कोई किसी तरह का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता चाटने से। बट ट्राई करें कि वो उसको चाटने ना दें। दिन के टाइम लगाएं तो थोड़ा धूप में छोड़ दें कि वो थोड़ी देर में सूख जाएगी मेडिसिन। आप उसको एक बार लगा दें तो आप देखोगे कि उसकी बॉडी में से जो टिक्स थे वो उसको छोड़ के चले जाएंगे, सारे निकल जाएंगे, कई हद तक मर जाते हैं, नहीं तो छोड़ के चले जाते हैं। जो आपके अगर आपका अगर कैनल है तो ये मैं कैनल वालों के लिए बता देता हूँ, एक फ्लेम गन आती है, एक फ्लेम गन मतलब एक सिलेंडर के ऊपर एक लग जाती है और उससे पूरा कैनल को जला देते हैं। जैसे आ, गैस का बर्नर होता है ना, इस तरह का एक फ्लेम गन होती है, मैंने पहले videos में भी दिखाई है, आप गूगल भी सर्च करोगे तो उसमें मिल जाएगी आपको। तो उससे पूरा कैनल और साइडें उसकी जला दें एक बार, तो जो उससे क्या होगा, जो उसके एग्स वगैरह भी हैं टिक के वो भी खत्म हो जाएंगे। तो उसका पूरा इसका टिक का साइकिल तोड़ना होता है हमें, जैसे डिवॉर्मिंग में वॉर्म्स का होता है वैसे ही टिक का होता है। तो इसमें क्या होगा, अगर आज हम आ, उनकी आ, टिक को ख़त्म कर देंगे तो उसके जो एग होते हैं वो कुछ दिन में फिर से टिक बन जाएंगे और वो फिर से डॉग्स के ऊपर आ जाते हैं। तो अगर आपके पास कैनल में आ, फ्लेम गन है तो आप उससे उसको जला दें, नहीं तो दूसरा तरीका है कि उसको नेक्स्ट वीक फिर से मेडिसिन लगाएं। आपको ये हर वीक करना है पूरे मंथ तक, एक महीने तक एवरी वीक उसको लगा दें डॉग को। एक डॉग को लगभग 250 से 300 ml पानी लगता है, तो आप, आप देखेंगे कि एक ml से भी कम मेडिसिन आपके डॉग पे लग रही है, तो उसका खर्च वही 15-20 रुपए के आसपास आएगा। तो इतने रुपए में आपके डॉग के टिक्स पूरे गायब हो जाएंगे पूरी बॉडी से। आप उसको जब बार बार आप उसको रिपीट करेंगे वन मंथ तक, तो आप देखोगे धीरे धीरे आपके कैनल में भी कहीं टिक्स नहीं दिख रहे हैं, जो घर में डॉग्स रखते हैं वो भी कहीं टिक्स में नहीं दिख रहे। जब वो जैसे जो घर में डॉग रखते हैं और जब वो बाहर अपने डॉग्स को लेके जाते हैं तो कोशिश करें जो उसके पॉज हैं, जो उसके पैर हैं, एक मग में सॉल्यूशन, वो जो सॉल्यूशन बनाया हुआ है वो रख लें, उसके पैर डुबोएं, तब उसको बाहर लेके जाएं, और तब उसको बाहर लेके आए तो एक बार पैर अच्छे से उसके साफ कर दें, उसी सॉल्यूशन साफ कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है। आपके बाहर से भी टिक नहीं आएंगे, आपके धीरे धीरे पूरी तरह से सारे टिक खत्म हो जाएंगे। ये सबसे बेस्ट सॉल्यूशन है टिक खत्म करने का कम पैसों में। नहीं तो मार्केट में बहुत सारी महंगी महंगी मेडिसिन है जो अलग अलग तरह से डॉग की बॉडी पे भी अगर हम कोई कोई भी खाने के लिए भी देते हैं तो वो डॉग्स को भी नुकसान देती हैं वो मेडिसिन। तो ये सबसे बेस्ट तरीका है डॉग के टिक खत्म करने का। आप यूज़ करें, यूज़ करके मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको इस मेडिसिन के कितने फ़ायदे मिले या क्या आपको इसके रिजल्ट मिले। Thank you.